Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे L and T Larsen Toubro limited के एनालिसिस करेंगे और इसमें देखेंगे कल के दिन इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या हो सकते हैं और इसके प्राइस एक्शन पैटर्न कैसे रह सकते हैं थर्ड ऑफ जनवरी को। तो फिलहाल अगर हम लोग, जैसा कि हमने कल डिस्कशन किया था, कल बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल की हमने डिस्कशन की थी इसमें और आज वो सक्सेसफुली हम लोग को होता हुआ दिखा है। बिल्कुल वैसा ही प्राइस एक्शन पैटर्न बना है। हमने यहाँ पे बात किया था कि ये ऊपर जाने के बाद ये सेलिंग कैंडल हम लोग को दिख रहा है, उसके बाद बायर्स बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव थे। एग्रेसिव एग्रेसिव होने के बाद यहाँ पे बायर्स अपने आप को होल्ड कर रहे थे, ठीक है। ये ऐसा पॉइंट था जहाँ पे बायर्स अपने आप को होल्ड कर रहे थे और इसको यहाँ पे ऊपर की ओर लेके जा सकते थे, ठीक है। लेकिन हमने सेम बात किया था, अगर ये रेंज यहाँ पे बैक ब्रेक डाउन होता है तो ये तेजी से नीचे की ओर आ सकता है और नीचे की ओर कितना गिरेगा ये भी हमने कल के दिन डिस्कशन किया था। कल का वीडियो एक बार आप जाके चेक कर सकते हैं। वीकली टाइम फ्रेम पे हमने बहुत ही अच्छा यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न देखा था कि ये यहाँ पे, ठीक है, बायर्स का अच्छा स्ट्रॉन्ग नेचर दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे होल्ड करने के बाद अगर ये नीचे की ओर आता है तो ये बायर्स इसको टच नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि बायर्स फिर कोशिश करेंगे जो लास्ट स्विंग है, जो लास्ट बायर्स जोन है, अगर अगेन उन पॉइंट्स के आसपास आने के बाद यहाँ पे क्या हो सकता है, एक रिवर्सल हो सकता है या फिर एक बाइंग एक्टिविटी फिर से स्टार्ट हो सकती है। तो उस कंडीशन में देखेंगे ये यहाँ पे ब्रेक हो चुका है, एक अच्छा मोमेंटम हो चुका था वीकली टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे इस तरीके कुछ प्राइस एक्शन पैटर्न बन रहा है। तो ऐसे कंडीशन में जो इंपॉर्टेंट लेवल्स मुझे नजर आ रहे हैं वीकली टाइम फ्रेम पे, वो ये थर्टी थ्री हंड्रेड थर्टी से लेके थर्टी थ्री हंड्रेड, ठीक है, थर्टी के आसपास का जो लेवल है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब तक ये ऊपर जब तक ये ऊपर अभी थ्री फाइव फाइव सिक्स जीरो को ब्रेक नहीं कर देता, थर्टी फाइव हंड्रेड सिक्सटी को जब तक ये ब्रेक नहीं कर देता, तब तक हम लोग कोई भी एक्शन नहीं लेंगे। इसने पीछे भी बिल्कुल ऐसे ही प्राइस एक्शन पैटर्न बनाया था, यहाँ पे कुछ दिन अपने आप को एक्टिवेट, यहाँ पे एक्युमुलेशन हुआ, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ और फिर यहाँ पे एक हम लोग को सेलिंग पैटर्न देखने को मिला था। अगेन हो सकता है सेम कंडीशन में इस तरीके से एक बॉक्स पैटर्न बन जाए एंड उसके बाद फिर से ये ऊपर की ओर ब्रेकआउट दे एंड हम लोग उसको आराम से ट्रेड कर सकें, राइट। अब हम लोग डायरेक्टली फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे चलेंगे एंड 15 मिनट टाइम फ्रेम पे क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हमने कल डिस्कशन किए थे उसकी बातें कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग को क्लियरली कल के दिन नजर आ रहा था, ठीक है, कि यहाँ पे ये लेवल ब्रेकआउट लेवल है, राइट, ये लेवल ब्रेकआउट लेवल है और जब भी ये लेवल ब्रेकडाउन होगा तो तेजी से नीचे की ओर गिरेगा। और हमने बिल्कुल लगभग लगभग थर्टी फोर हंड्रेड सिक्सटी का जो लेवल दिया था, ठीक है, इसको एग्जैक्टली इसने हिट किया और इसी के आसपास आगे क्या कर लिया इसने रजिस्ट सपोर्ट लिया है। क्यों? क्योंकि देखेंगे यहाँ से बाइंग होने के बाद जो सेकंड बाइंग स्टार्ट हुई थी वो लगभग लगभग थर्टी फोर हंड्रेड फोर्टी के आसपास से स्टार्ट हुई थी। तो ये एक ऐसा लेवल था जिसके पास आके इसको सपोर्ट लेना था, ठीक है। टेक्निकली ये स्ट्रॉन्ग लेवल था जहाँ पे इसको सपोर्ट लेना था, इसलिए यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है और यहीं पे आके इसने टाइम स्पेंड किया है। अब कल के दिन क्या हो सकता है, जैसे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोमेंटम होने के बाद जो रुकावट होनी थी, जो हॉल्ट मिलना था नीचे के लिए, वो काफ़ी ज़्यादा मिल चुका है। तो अगेन अगर कल के दिन इस जोन में इसकी ओपनिंग होती है एंड उसके बाद आज का लो अगर ये ब्रेक करता है तो फिर से एक और नीचे की ओर गोता लगा सकता है, मतलब नीचे की ओर और गिर सकता है। थर्टी फोर हंड्रेड टेन के आसपास, थर्टी फोर हंड्रेड फिफ्टीन के आसपास ये जो अगेन एक बायर्स लेवल है, ठीक है, जब बाइंग लेवल है, इन लेवल्स के आसपास आ सकता है एंड हो सकता है उसके बाद थोड़ा ऊपर जाए, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा ऊपर जाए। ये छोटा रेंज है, इसके हिसाब से बड़ा रेंज बनाए और जो आज का ये सपोर्ट है कल के दिन रेजिस्टेंस का काम करे, हो सकता है उसके बाद फिर से जब नीचे ब्रेक करेगा तो इन लेवल्स के आसपास जो कि थर्टी थ्री हंड्रेड एटी का लेवल है, इसके ये इंपॉर्टेंट लेवल है। क्यों इंपॉर्टेंट लेवल है? क्योंकि एक तरह का ये ब्रेकआउट लेवल है, ठीक है, इससे यहीं से मार्केट यू टर्न लिया है, रिवर्स हुआ है, तो जब भी इसके आसपास याद आएगा, याद रखिएगा थर्टी फोर हंड्रेड फोर्टी के आसपास जब भी मार्केट आएगा उसके पहले एटी सेवेंटी सिक्सटी का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये ब्रेक करके फोर्टी आ जाता है तो फोर्टी का ऐसा लेवल होगा जहां से बहुत ही अच्छे से फिर से हम लोग को एक बाइंग हैपनिंग देखने को मिल सकता है, राइट। ऊपर की बातें करेंगे तो ऊपर की बातें करने के लिए अगर देखेंगे तो ये लेवल यहाँ पे थर्टी फोर हंड्रेड फोर्टी के आसपास का लेवल यहाँ पे जाके बार-बार ये हिट कर रहा था, लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया और ब्रेक नहीं कर पाया इसलिए कल के दिन आ, यहाँ पे फिर से इन्हीं लेवल्स के आसपास क्लोजिंग दे दिया था। आज ओपनिंग होते ही जैसे ही थर्टी फाइव हंड्रेड का लेवल इसने निकाला है, तेजी से ये नीचे की ओर आ गया है। तो जब तक ये अभी यहाँ पे थर्टी फाइव हंड्रेड सिक्सटी का लेवल लगा है, इसको निकाल नहीं देता ऊपर, तब तक हम लोग ऊपर की कोई प्लानिंग नहीं करेंगे। जिसको भी फ्रेश बाइंग करना है, एक दो लोगों ने कमेंट्स में पूछ रखा था कि कब हम लोग फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, तो हमेशा मैं किसी भी शेयर को बाइंग करने के लिए वीकली चार्ट उसका प्रेफर करता हूँ देखना, क्योंकि मेरी जो स्ट्रेटेजी होती है वो थोड़े लंबे समय के लिए होती है, राइट। तो अगर, अगर ये नीचे आ रहा है तो हम इसको नीचे आने देंगे, ठीक है, नीचे आने देंगे और एक पॉइंट पे हम लोग इसको बाई करेंगे। यहाँ डेली टाइम फ्रेम पे एक हैमर टाइप कैंडल बनाए, यहाँ एक फुल इनगल्फिंग कैंडल बनाए, ठीक है, बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बनाए, ऐसे दो कैंडल बनाएगा तभी हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे इसको बाई कर सकते हैं, ताकि हम इसके नीचे अपना क्या कर सकें, एसएल प्लेस कर सकें और जो भी रेंज है उसका one is to two, one is to three की प्लानिंग कर सकें। अगर ऐसा प्राइस एक्शन पैटर्न नहीं बनता है तो मैं यहाँ पे जल्दी से किसी भी शेयर में इन्वेस्ट नहीं करता या कोई भी पोजीशन नहीं बनाता, क्योंकि मुझे फिर अपना एसएल लगाने का पोजीशन भी नहीं मिलता और मेरा टारगेट भी मुझे क्लियरली नजर नहीं आता है, राइट। मान लेते हैं किसी कंडीशन में ये ज़्यादा तेजी से नीचे गिरता है और अगर ये गैप फिल करता है थर्टी टू हंड्रेड के आसपास वाला और इन लेवल्स के आसपास, मतलब ये बहुत ज़्यादा नीचे का लेवल है, अगेन फिर भी हम लोग बात कर लेते हैं, अगर इसके आसपास वीकली टाइम फ्रेम पे कोई प्राइस एक्शन पैटर्न बनता है तो भी हम लोग सोच सकते हैं। या फिर ये जो कैंडल की फॉर्मेशन हो रही है ये जाके ओपनिंग क्लोजिंग कहीं ऊपर दे देती है और इन दोनों का हाई एक पास होता है, तो यहाँ पे छोटा सा पोजीशन बनाया जा सकता है। अगेन क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा मोमेंटम नहीं कर पाएगा, एक छोटा सा रेंज बना है, इसका वन इज टू वन हम लोग यहाँ पे प्लॉट कर सकते हैं। तो फ्रेश एंट्री के लिए वेट करना पड़ेगा। अन, आ, ये अलग बात है, लार्सन एंड टर्बो जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग शेयर है, ठीक है, क्या है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग शेयर है फंडामेंटली, तो इसमें एसआईपी हम लोग कर सकते हैं, लेकिन जो भी करिएगा अगेन अपनी एनालिसिस के बाद करिएगा, ठीक है, अपनी एनालिसिस के बाद में ही कोई भी करिएगा, क्योंकि ये फंडामेंटली स्ट्रांग है, आप जाके एक बार चेक कर सकते हैं। और इसको जब भी ये नीचे मिलता है, ठीक है, तब बाई करके धीरे-धीरे इकट्ठा करके रख सकते हैं, ऐसी स्ट्रेटेजी को अपना सकते हैं, लेकिन उसके पहले ज़रूर एक बार आप अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा। वीडियो कैसी लगी, पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.